Welcome back to the class two of the English series. इस क्लास में हम पढ़ेंगे PRONOUN. सो, आपके पास दिन में 24 आवर्स होते हैं और अगर आप इंग्लिश को टू आवर्स भी डिवोट कर दो तो आप अपनी वीकनेस को स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर सकते हो और आप इंग्लिश में अच्छा स्कोर कर सकते हो। I try to cover each topic in one video so that एक ही video में आप उसके बेसिक्स भी देख लें, आप rules भी देख लें और आप साथ साथ में उसकी एग्जाम्पल्स भी देख लें कि कैसे rules फॉलो करके हम क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हैं। So welcome back to my channel, this is Khushboo and आज की क्लास का टॉपिक रहेगा PRONOUN. इस क्लास से पहले I hope आपने फर्स्ट क्लास फर्स्ट video देख ली होगी जिसमें हमने नाउन डिस्कस किया था। अगर आपने वो video नहीं देखी तो मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां पे जाकर वो video देख सकते हैं। So let's begin. अगर हम PRONOUN की बात करें तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि PRONOUN है क्या, उसकी क्या definition है, उसको हम कैसे डिफाइन करेंगे। PRONOUN एक ऐसा वर्ड है जो हम नाउन की जगह पे यूज करते हैं to avoid the repetition in a sentence. अब इसका क्या मतलब है, जैसे एक सेंटेंस है, जैसे हम एक पैराग्राफ की बात करें, हम एक ही पर्सन की बात कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल हम मोहन की बात कर रहे हैं। Mohan is very hard working boy. Mohan bagged first position in the class. Mohan lives in New Delhi. So इस सेंटेंसेस में हमने मोहन को रिपीट कर रहे हैं, लेकिन अगर हम मोहन वर्ड की रेपिटेशन को अवॉइड करना चाहते हैं तो हम मोहन की जगह एक्यूरेट PRONOUN यूज करेंगे। जैसे कि मोहन जो है, he is a third person, तो थर्ड पर्सन के लिए हम ही, she, they, it ऐसे PRONOUN यूज करते हैं। सो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, Mohan is very hard working boy, he bagged first position in the class, he lives in New Delhi. सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट पर्सन क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है और थर्ड पर्सन क्या होता है। सपोज मैं आपसे बात कर रही हूँ और हम मोहन के बारे में बात कर रहे हैं। सो, यहाँ पे जो बात कर रहा है वो है फर्स्ट पर्सन। सो यहाँ पे I is the first person और जिससे वो बात कर रहा है वो होगा second person. So you will be the second person and जिसके बारे में बात हो रही है ही और शी और they will be the third person. So यहाँ पे Mohan will be the third person. अगर आपको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन समझ आ गया कि इसको कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे क्लासिफाई करते हैं, तो आपको PRONOUN में कोई भी डिफिकल्टी नहीं आएगी। सो, अब हम देखेंगे PRONOUN की क्या-क्या types हैं और हर और हर टाइप के लिए क्या स्पेसिफिक rules हम यूज़ करेंगे और उनको एग्जाम्पल्स के साथ देखेंगे कि कैसे उनका यूज़ किया जाता है। और इन द एंड हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, कुछ एग्जाम्पल्स से देखेंगे कि कैसे rules की हेल्प से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। सो प्रोनाउंस की टाइप में फर्स्ट टाइप है पर्सनल PRONOUN. पर्सनल PRONOUN हम उनको बोलते हैं जो तीनों पर्सन्स के लिए यूज किए जाते हैं। हमने अभी डिस्कस किया कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन क्या है। सो, उनके लिए जो भी PRONOUN यूज करेंगे उनको हम बोलते हैं personal pronoun. For example I, me, we, us, you, he, him etcetera. So अगर हम फर्स्ट पर्सन की बात करें तो अगर तो सिंगुलर पर्सन होगा, first person will be I, and अगर ये प्लूरल होगा तो हम क्या यूज करेंगे, वी। वी किसके लिए यूज करते हैं, हम। आई मतलब मैं। ऐसे ही सेकंड पर्सन चाहे वो सिंगुलर हो चाहे वो प्लूरल हो, मैं, मैं आपसे बात कर रही हूँ, चाहे आप एक पर्सन हो या एक ग्रुप हो, तो सबके लिए हम क्या वर्ड यूज करेंगे, यू। सो जो वर्ड है यू वो सिंगुलर सेकंड पर्सन के लिए भी यूज होता है और प्लूरल सेकंड पर्सन के लिए भी यूज होता है। So coming to the third person, अगर सिंगुलर थर्ड पर्सन है, हम एक ही पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो होगा या तो मेल, मेल के लिए हम यूज करेंगे ही, फीमेल होगी तो उसके लिए हम यूज करेंगे शी, और अगर कोई भी नॉन लिविंग थिंग यू, अ, के बारे में हम बात करेंगे तो उसके लिए हम यूज करेंगे इट। लेकिन अगर हम प्लूरल लोगों के लिए बात करेंगे, मोर देन वन पर्सन की हम बात करेंगे, तो उसके लिए हम वर्ड यूज करेंगे दे। अगर आपको सेंटेंस में पता है कि सब्जेक्ट क्या होता है और ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो जो सब्जेक्ट होता है, कोई भी पर्सन जो एक्शन कर रहा है, जो काम कर रहा है, उसको हम बोलते हैं सब्जेक्ट, और जिस पे काम हो रहा है उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट। सो अगर हम आई को एज अ सब्जेक्ट यूज करेंगे किसी भी सेंटेंस में तो हम क्या, अ, यूज करेंगे, आई। लेकिन अगर हम उसको एज अ ऑब्जेक्ट यूज करेंगे तो उसको हम बोलेंगे मी। सिमिलरली वी सब्जेक्ट की तरह जगह यूज होगा और us as an object use होगा।
You as a subject भी यूज होता है और एज एन ऑब्जेक्ट भी यू ही यूज होता है। थर्ड पर्सन की बात करें तो he, she, it will be subject and her, him and it will be object. और प्लूरल थर्ड पर्सन की बात करें तो they will be subject and them will be used as object. इसको आप कमिंग स्लाइड्स में और भी अच्छे तरह से समझ पाओगे। अब हम rules की बात करते हैं कि पर्सनल PRONOUN को यूज करने के लिए क्या-क्या rules को हमें ध्यान में रखना है। सो फर्स्ट वन इज, जब भी कहीं पे भी नॉमिनेटिव फॉर्म ऑफ PRONOUN के पहले वर्ब का यूज होगा तो हमेशा उसके बाद ऑब्जेक्टिव केस आएगा। For example, I like him. So यहाँ पे नॉमिनेटिव केस क्या है? आई, मैं, और लाइक क्या है? वर्ब। लाइक मतलब कोई भी, and him is the objective case. So जब भी पर्सनल PRONOUN यूज होगा तो इसकी फ्रेमिंग ऐसे होगी कि अगर नॉमिनेटिव PRONOUN से पहले वर्ब का यूज किया जा रहा है तो हमेशा उसके साथ ऑब्जेक्टिव केस आएगा। द नेक्स्ट वन इज, जब भी सिंगल सेंटेंस में दो या फिर तीन पर्सन्स यूज होंगे तो उनका क्या ऑर्डर रहेगा, क्या उनकी सीक्वेंस रहेगी। अगर तो तीनों पर्सन्स एक ही सेंटेंस में यूज होंगे तो उनका ऑर्डर रहेगा 2 3 1। दैट मीन्स फर्स्ट पे आएगा सेकेंड पर्सन, उसके बाद थर्ड पर्सन और एंड में आएगा फर्स्ट पर्सन। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। For example, you, he and I shall go to the school. So यहाँ पे you is the second person, he is the third person and I is the first person. लेकिन अगर दो पर्सन्स आएंगे, for example he and I have finished our meal, तो यहाँ पे he is the third person and I is the first person, तो सीक्वेंस रहेगी 3 1। लेकिन अगर किसी भी सेंटेंस में सेकंड और थर्ड पर्सन आएंगे तो सीक्वेंस क्या रहेगी, पहले सेकंड पर्सन को मेंशन करेंगे और उसके बाद थर्ड पर्सन को मेंशन करेंगे। For example, you and he have completed the task. So आप 2 3 1 को याद कीजिए। सो पहले इसमें क्या आ रहा है, 2 3। तो अगर किसी भी सेंटेंस में दो PRONOUN की बात हो रही है, सेकंड और थर्ड की, तो सीक्वेंस रहेगा 2 3। और अगर थर्ड और फर्स्ट पर्सन एक सेंटेंस में आ रहे हैं तो उनका सीक्वेंस रहेगा 3 1। सो अगर आपको 2 3 1 एक याद है, 231, तो उसी में से आप निकाल सकते हैं 23, उसी में से आप निकाल सकते हैं 31। सो सीक्वेंस हमेशा यही रहेगी।
Next is third rule. So अगर हम किसी भी पर्सन की गलती के बारे में बात कर रहे हैं और उसमें तीनों पर्सन्स इंक्लूडेड हैं एक ही सेंटेंस में, तो ऑर्डर रहेगा 1 2 3। That means first person पहले मेंशन होगा, सेकंड पर्सन उसके बाद मेंशन होगा और एंड में थर्ड पर्सन मेंशन होगा। For example, I, you and he have made this mistake. अब यहाँ पे हम तीनों की मिस्टेक के बारे में बात कर रहे हैं, तो sequence will be 1 2 3। The next is, जब भी प्रोनाउंस को प्लूरल फॉर्म में यूज करेंगे तो ऑर्डर क्या रहेगा? 1 2 3। So for example, we, you and they should go to school. अब हम यहाँ पे प्लूरल फॉर्म्स की बात कर रहे हैं। सो फर्स्ट पर्सन की प्लूरल फॉर्म है वी, सेकंड की प्लूरल फॉर्म है यू एंड थर्ड पर्सन की प्लूरल फॉर्म है दे। अब तीनों, अब एक ही सेंटेंस में तीनों की प्लूरल फॉर्म यूज हो रही है, तो sequence will be 1 2 3। The next one is, अगर किसी भी सेंटेंस में ऑब्जेक्टिव केस आ रहा है तो वो let, like, between, but, except, etcetera ऐसे वर्ड्स के बाद में आएगा। फॉर एग्जाम्पल, मुझे आपको बोलना है कि लेट मी हेल्प यू। अब यहाँ पे मी क्या है? आई का ऑब्जेक्टिव केस है, तो लेट के वो बाद में मेंशन होगा। The next example is there is nothing left between us. So यहाँ पे क्या वर्ड है? बिटवीन, और ऑब्जेक्टिव केस क्या है? अस, जो कि वी का ऑब्जेक्टिव केस है, तो वो बिटवीन वर्ड के बाद में आएगा। जब भी हम कंपैरिजन की बात करेंगे तो वर्ड्स हम यूज करेंगे एज या फिर देन। वो उनकी प्लेसमेंट कहाँ पे रहेगी? नॉमिनेटिव नाउन्स के पहले। जैसे हमने दो पर्सन्स का कंपैरिजन करना है, एक मैं और एक थर्ड पर्सन ही, तो उन दोनों की हम वॉकिंग स्पीड का कंपैरिजन कर रहे हैं। So will say like this, I walk faster. अब यहाँ पे देन वर्ड का यूज हो रहा है। अब हम देखेंगे कि इट वर्ड का यूज कैसे करना है। It word mainly non living things के लिए या फिर एनिमल्स के लिए या फिर इन्फेंट्स के लिए जो छोटे बच्चे होते हैं या इंसेक्ट्स के लिए यूज होता है, और इसकी प्लूरल फॉर्म होती है दे।
अगर हमने किसी भी सेंटेंस में टाइम, वेदर, टेम्परेचर, डिस्टेंस, किसी नेचुरल इवेंट को मेंशन करना है, वहाँ पे भी हम इट मेंशन करेंगे। अगर हमने किसी भी नाउन या PRONOUN को एम्फेसाइज करना है तो उसके सब्जेक्ट के लिए भी हम इट यूज़ करेंगे, और किसी फ्रेज या क्लॉज को हमने इंट्रोड्यूस करना है उसको भी हम इट की हेल्प से करेंगे। अब हम इनकी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे हमने नॉन लिविंग थिंग्स की बात की, सो अगर हम बात करें इंडिया की, India is a developed country, it is part of Asia. So यहाँ पे हमने इट वर्ड का यूज किया है इंडिया के लिए। अगर हमें टाइम, वेदर वगैरह कुछ भी मेंशन करना है, सपोज हमने बोलना है कि बारिश हो रही है, so we'll say like this, it is raining. So यहाँ पे हमने इट का यूज किया है वेदर को डिनोट करने के लिए। जैसे हमने टाइम बताना है, it is six o'clock. अगर हम इनफाइनाइट क्लॉज की बात करें, जैसे हमने बोलना है कि ये तो सॉल्व करना बहुत ईजी है, तो we'll say like this, it is easy to solve it. यहाँ पे हमने सॉल्व जिसको करना है उसके लिए भी इट यूज किया है और सब्जेक्ट के लिए भी इट यूज किया है। द नेक्स्ट इज हमने किसी भी नाउन या PRONOUN को एम्फेसाइज करना है। For example, it was he who made this mistake. अब हमने यहाँ पे ही को एम्फेसाइज किया है तो उसके लिए हमने इट वर्ड का यूज किया। अगर हम किसी फ्रेज की बात करें, for example, it is probable that the record will break today, कि आज संभावना है कि रिकॉर्ड का ब्रेक होगा। सो यहाँ पे हमने इट वर्ड का यूज किया। So next is possessive pronouns. Possessive pronouns क्या होते हैं? जैसे आपको वर्ड से ही पता चल रहा है, पोजेसिव मीन्स पोजेशन। पोजेशन किसी भी चीज का, किसी भी चीज को ओन करना। जैसे मुझे बोलना है कि ये मेरा है, तो I will say this is mine. तो जो माइन वर्ड है दैट इज पोजेसिव। ये बुक उसकी है, दिस इज हिज बुक, तो इस बुक का ओनर कौन है? ही। उसके लिए हम यूज करेंगे हिज। अब यहाँ पे कौन कौन से हमने रूल्स फॉलो करने हैं। फर्स्ट क्या है कि जब भी नाउन यूज होगा उसके पहले पोजेसिव PRONOUN का यूज नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, हम ये नहीं बोलेंगे कि ours school was closed for four days. हम क्या बोलेंगे? Our school was closed for four days. अब यहाँ पे स्कूल क्या है? नाउन है। उससे पहले हम पोजेसिव PRONOUN का नहीं यूज करेंगे। हम क्या बोलेंगे? आर। यहाँ पे आर्स नहीं यूज करेंगे हम। नेक्स्ट रूल इज, जब भी कहीं पे भी नाउन को मेंशन किया हुआ है तो उसकी रेपिटिशन को अवॉइड करने के लिए हम पोजेसिव PRONOUN यूज करेंगे। The next is possessive pronoun can be used in any sentence as the subject of the verb. For example, जैसे हमने बोलना है कि उसका घर बहुत ही सुंदर है, तो हम बोलेंगे his house is beautiful. अब यहाँ पे हमने हिज को सब्जेक्ट की तरह यूज किया। अगर हमने किसी भी सेंटेंस में पोजेसिव PRONOUN को ऑब्जेक्ट की तरह यूज करना है तो हम कैसे बोलेंगे? Your house is better than mine. अब यहाँ पे हमने मी की जगह पे उसका पोजेसिव PRONOUN यूज किया जो है माइन। हमने बोलना है कि आपका घर मेरे घर से बेटर है। हम यहाँ पे ये नहीं बोलेंगे your house is better than me. Me की जगह पे जो करेक्ट फॉर्म है that is mine. Next one is जो पोजेसिव प्रोनाउंस होते हैं उनको कुछ वर्ड्स हैं जैसे separation, leave, excuse, mention etcetera, इनके साथ कभी भी यूज नहीं किया जाता। फॉर एग्जाम्पल हम कभी भी ये नहीं बोलेंगे एक्सक्यूज माइन, हम क्या बोलते हैं एक्सक्यूज मी। या फिर हम जैसे मैंने बोलना है he mentioned me in the speech, हम ये तो नहीं बोलेंगे हम he mentioned mine in the speech. तो जब भी ये वाले वर्ड्स यूज होंगे वहां पे पोजेसिव PRONOUN का यूज नहीं होगा। द लास्ट रूल इज जब भी पोजेसिव PRONOUN का यूज होता है तो उनके पहले अपोस्ट्रोफी नहीं यूज होता। Example, the bear had a ring around its nose. हम क्या यहाँ पे अब इट्स के साथ हमने अपोस्ट्रोफी नहीं यूज करना, हम क्या लिखेंगे the bear had a ring around its nose. The next, the next is demonstrative pronoun. जब भी हमें किसी भी चीज के को पॉइंट आउट करने के लिए नाउन यूज करना है उसकी जगह पे हम डेमोन्स्ट्रेटिव PRONOUN यूज करते हैं। For example this, that, these, those etcetera. अब हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट rules. सो जब भी कोई भी ऑब्जेक्ट आपके पास में है या कोई भी पर्सन आपके पास में है तो वहां पे आप वर्ड यूज करोगे दिस, अगर वो सिंगुलर ऑब्जेक्ट है। लेकिन वो अगर प्लूरल ऑब्जेक्ट है तो वहां पे आप यूज करोगे दीज।
फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास एक कैट है तो उसको मैं बोलूँगी दिस इज अ कैट, लेकिन अगर मेरे पास दो कैट हैं तो मैं बोलूँगी these are the cats. The next is, जब भी वो ऑब्जेक्ट आपसे दूर है, एक डिस्टेंस पे पड़ा है या एक डिस्टेंस पे है, तो आप क्या वर्ड यूज करोगे? दैट, अगर वो सिंगुलर ऑब्जेक्ट है। लेकिन अगर वो प्लूरल ऑब्जेक्ट है तो उसके लिए हम वर्ड यूज करेंगे दोज। फॉर एग्जाम्पल, हम, अ, एक टेबल पे दूर एक बुक पड़ी है तो मैं बोलूँगी दैट इज अ बुक। लेकिन अगर वहाँ पे चार बुक्स पड़ी हैं, मोर देन वन बुक पड़ी है, तो हम क्या बोलेंगे? Those are books. सिमिलरली अगर आपने सिंगुलर नाउन के रेपिटेशन को अवॉइड करना है, आप क्या यूज करोगे? दैट। फॉर एग्जाम्पल, हमें बोलना है the climate of Pune is better than climate of Mumbai, तो क्लाइमेट वर्ड को रिपीट की, रिपीट होने से अवॉइड करने के लिए हम क्या बोलेंगे? The climate of Pune is better than that of Mumbai. तो हमने दैट वर्ड को यूज करके क्लाइमेट को रिपीट करने से अवॉइड किया है। सिमिलरली वन और वंस दो वर्ड होते हैं। अगर तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है उसके लिए हम यूज करते हैं वन, अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन्स हैं उसके लिए हम यूज करते हैं वंस। फॉर एग्जाम्पल, मुझे बोलना है कि ये किसी भी बुक का नया वर्जन है और ये पुराना वर्जन है। अब हम यहाँ पे वर्जन को रिपीट करने से अवॉइड करने के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे? This is the new version, that is an old one. तो मैंने वर्जन को रिपीट होने से अवॉइड करने के लिए क्या वर्ड यूज किया? वन। लेकिन अगर हम इसको प्लूरल में यूज करेंगे तो we will say these are new books but those are old ones. The next type is distributive pronoun. अगर हमने किसी भी टाइम पे किसी ऑब्जेक्ट या फिर इंडिविजुअल को one at a time refer करना, वहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूटिव PRONOUN यूज करते हैं। For example each, either, none etcetera. हम इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे हमें बोलना है कि इन दोनों पेन्स में से एक पेन ब्लैक है, सो हम यहाँ पे आइदर वर्ड का यूज करेंगे और, अ, हम सेंटेंस यूज करेंगे either of these two pens is black. So जब भी आइदर वर्ड यूज होगा वो वहाँ पे होगा जब हमने दो ऑब्जेक्ट्स में चॉइस को डिनोट करना है। लेकिन अगर दो से ज़्यादा पर्सन्स या थिंग्स इन्वॉल्व हैं तो वहाँ पे हम एनी या फिर वन PRONOUN का यूज करेंगे।
अगर हमने दो पर्सन्स या दो थिंग्स में से बताना है कि इनमें से कोई भी नहीं है, नेगेटिव में डिनोट करना है, वहाँ पे हम यूज़ करते हैं आइदर की जगह पे नाइदर। और अगर वो मल्टीपल थिंग्स हैं, मोर देन टू थिंग्स हैं, वहाँ पे हम वन की जगह यूज़ करते हैं नन। सो नेक्स्ट टाइप है रेसिप्रोकल PRONOUN. रेसिप्रोकल PRONOUN हम म्यूचुअल रिलेशनशिप्स को डिनोट करने के लिए यूज़ करते हैं। For example each other, one another etcetera. अब अगर हम देखें कि ईच अदर कहाँ पे यूज़ होगा और वन अनदर कहाँ पे यूज़ होगा, तो जब भी हमने दो लोगों के बीच में म्यूचुअल रिलेशन शो करना है, हम वर्ड यूज करेंगे each. For example they like each other. अब यहाँ पे दो पर्सन्स इन्वॉल्व हैं तो हमने ईच अदर वर्ड का यूज किया। लेकिन अगर हम एक क्लास के सभी स्टूडेंट्स को डिनोट कर रहे हैं तो हम वहाँ पे दो से ज़्यादा स्टूडेंट्स को रेफर कर रहे हैं, हम वर्ड यूज करेंगे one another. They cooperate with one another. The next type is reflexive pronoun. Reflexive pronouns जैसे कि माई का माई सेल्फ, आर का आर सेल्फ, यू का योर सेल्फ, ही का हिमसेल्फ, इट का इट सेल्फ एटसेट्रा। सो यहाँ पे हम क्या rules फॉलो करेंगे? जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस होते हैं they can not be used as a subject and object of a sentence unless a noun और PRONOUN comes before it. इसको हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। जैसे, जैसे एक सेंटेंस में दो नाउन यूज होंगे। मैंने बोलना है कि I am Khushboo from New Delhi, तो मैं यहाँ पे माई सेल्फ नहीं यूज करूंगी। I will say I am Khushboo from New Delhi. क्यों? क्यों यहाँ पे जो आई वर्ड है वो उससे पहले कोई भी PRONOUN या फिर नाउन नहीं मेंशन हुआ, तो हम ये नहीं बोलेंगे myself Khushboo from New Delhi. लेकिन अगर मैंने यहाँ पे क्या बोलना है कि मैंने ये काम खुद किया है, अब यहाँ पे मैंने बोलना है I myself did this work. अब माई सेल्फ मैंने यहाँ पे कैसे यूज किया? क्योंकि माई सेल्फ से पहले PRONOUN मेंशन हुआ है, दैट इज आई। अगर किसी भी सेंटेंस में एब्सेंट वर्ड को एज अ वर्ब यूज किया है, वहां पे भी हम रिफ्लेक्सिव PRONOUN का यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हमें बोलना है कि वो आज एब्सेंट है, हम इसको दो टाइप से यूज कर सकते हैं। The first one is he was absent, लेकिन अगर हमने इसको रिफ्लेक्सिव PRONOUN की हेल्प से यूज करना है तो हम क्या बोलेंगे, ही एब्सेंटेड हिमसेल्फ। अब कुछ वर्ड्स हैं जो कभी भी जिनके बाद रिफ्लेक्सिव PRONOUN नहीं यूज होते। For example keep, stop, qualify, move etcetera. जैसे हमने बोलना है कि वो एक रूम में छुपा हुआ है तो हम बोलेंगे he hide in the room, लेकिन हम ये नहीं बोलेंगे he hide himself in the room. For example हमें बोलना है कि आपको बैड कंपनी से दूर रहना है, तो you should keep yourself away from bad company. So यहाँ पे योरसेल्फ नहीं यूज होगा। Next is interrogative pronouns. So interrogative word से ही क्लियर हो रहा कि इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस वहां पे यूज होंगे जहां पे भी कोई जहां पे भी कोई भी क्वेश्चन इन्वॉल्व है। और इनकी कुछ एग्जाम्पल्स हैं who, whom, whose, which etcetera. For example हमने पूछना है कि कौन खेल रहा है, so we'll say who is playing. अब यहाँ पे एक क्वेश्चन इन्वॉल्व हुआ है। या फिर हमने पूछना है कि ये बुक किसकी है, तो we'll say whose book is this. अगर हम rules की बात करें तो जो हू वर्ड है वो एक सब्जेक्ट के लिए यूज होता है, लेकिन जो हुम वर्ड है वो ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है। फॉर एग्जाम्पल हमने यूज किया हु इज प्लेइंग, तो यहाँ पे सब्जेक्ट की बात हो रही है तो वहां पे हमने हू यूज किया, लेकिन हुम हैज ही इनवाइटेड, उसने किसको इनवाइट किया, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट की बात हो रही है तो हम हुम का यूज करेंगे। जो हुज वर्ड है उसको हम यूज करते हैं ओनरशिप डिनोट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल हमने यूज किया था हुज बुक इज दिस, ये बुक किसकी है, तो यहाँ पे बुक के ओनर की बात हो रही है तो हम हुज वर्ड यूज करेंगे। अगर किसी भी सेंटेंस में प्रेपोजिशन का यूज हो रहा है, सेंटेंस के एंड में प्रेपोजिशन आ रही है, तो सेंटेंस के स्टार्टिंग में हमेशा हू वर्ड यूज होगा। For example who was the Ramayana written by, तो यहाँ पे जो बाय है वो प्रेपोजिशन है वो और वो सेंटेंस के एंड में यूज हो रही है, तो हम यहाँ पे हु का यूज करेंगे सेंटेंस की स्टार्टिंग में। द नेक्स्ट इज, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जब भी हम नॉन लिविंग थिंग्स की बात करेंगे तो वहां पे हुज का यूज नहीं होगा। ये एक फ्लाईओवर है जिसकी इनॉग्रेशन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने की है। सो, यहाँ पे जो फ्लाईओवर है वो नॉन लिविंग थिंग है, तो यहाँ पे हम हुज वर्ड का नहीं यूज करेंगे। हम क्या बोलेंगे, this is the flyover the inauguration of which was done by the transport minister. अब यहाँ पे हमने विच वर्ड का यूज किया, ना कि हमने हुज वर्ड का यूज किया।
जब भी हमने दो या दो से ज़्यादा चीज़ों में चॉइस बनानी है तो हम वहाँ पे विच वर्ड का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने पूछना है कि इस क्राउड में आपका भाई कौन है, तो हम क्या बोलेंगे? Which is your brother in the crowd. तो हमने बहुत सारे लोगों में चॉइस मेंशन करनी है, चॉइस करनी है, तो हम क्या वर्ड यूज करेंगे? विच। जैसे हमारे पास तीन लोग हैं तो हमने पूछना है इनमें से कि इन तीनों में से आपको कौन सा सर्वेंट चाहिए, तो हम क्या बोलेंगे? Which of the servants do you want. The next is indefinite pronouns. So जब भी वेग या फिर जर्नल मीनिंग्स के लिए नाउन का यूज़ किया जा रहा है, उनके रिपीटिशन को अवॉइड करने के लिए हम इनडेफिनिट PRONOUN का यूज़ करते हैं। For example, everybody, somebody, nobody, anybody, no one. For example, one should do one's duty oneself. तो यहाँ पे जो वन वर्ड है वो जर्नली, यहाँ पे जो वन वर्ड है वो जर्नल मीनिंग को डिनोट कर रहा है। अब जहाँ पे भी वन वर्ड को एज अ सब्जेक्ट यूज करेंगे तो वहाँ पे नॉमिनेटिव केस के लिए वन यूज होगा और ऑब्जेक्टिव PRONOUN के लिए वन सेल्फ यूज होगा। The next type is relative pronouns. जो भी प्रोनाउंस दो क्लॉज या फिर फ्रेज को कनेक्ट करते हैं उनको हम बोलते हैं relative pronouns. For example, who, whom, whose, which, that. अब हमने बोलना है कि मैं सीता से मिली जो कि स्कूल से वापस आ रही थी। अब यहाँ पे जो जो वर्ड है वो दोनों सेंटेंस को कनेक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे हु। तो हु वर्ड है जो रिलेटिव PRONOUN है। I met Sita who was returning from school. तो यहाँ पे जो हमने हु का यूज किया दोनों सेंटेंसेस को कनेक्ट करने के लिए यूज किया है। अगर हम इनके rules की बात करें तो रिलेटिव प्रोनाउंस का एज अ सब्जेक्ट यूज होता है सबॉर्डिनेट क्लॉज में। For example, the boy who came here is a player. तो यहाँ पे जो हु वर्ड है उसको हमने सब्जेक्ट की तरह यूज किया। अगर हमने इसको ऑब्जेक्ट की तरह यूज करना है तो हम क्या बोलेंगे? I have a son whom I love very much. तो यहाँ पे जो हमने हुम को यूज किया एज अ ऑब्जेक्ट यूज किया।
अगर हमने कुछ लोगों को डिनोट करने के लिए ऑल वर्ड का यूज़ किया है और इसको एज अ सब्जेक्ट यूज़ किया है तो उसके लिए हम रिलेटिव प्रोनाउंस क्या यूज़ करेंगे, हु और दैट। उसके लिए हम कभी भी हुम या फिर विच का यूज़ नहीं करेंगे। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि अगर all as a subject use हो रहा है तो आपको हु या फिर दैट का यूज़ करना है। अगर वहाँ पे हुम या फिर विच का यूज़ किया गया है तो वो वहाँ पे रॉन्ग है। लेकिन अगर नॉन लिविंग थिंग्स की बात करें, वहाँ पे हम ऑल के साथ दैट यूज़ करेंगे और हु या फिर हुम यूज़ करेंगे। For example, all the money that I gave her has been spent. अब यहाँ पे जो मनी है दैट इज नॉन लिविंग, तो वहाँ पे हम ऑल वर्ड का यूज़ करेंगे। अब हम देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स कि कैसे इन rules को यूज़ करके आप एरर्स को फाइंड कर सकते हैं। सो फर्स्ट सेंटेंस है the two sisters shouted at one another in public. अब यहाँ पे वन अनदर वर्ड का यूज हो रहा है दो सिस्टर्स के लिए, लेकिन हमने रूल पढ़ा था कि जब भी दो पर्सन्स की बात हो वहाँ पे हम ईच अदर यूज करते हैं। सो बी पार्ट में एरर है। The next one is John, I and Hari have finished our studies. अब यहाँ पे हमने जो टू थ्री वन रूल देखा था वो यूज होगा। सो इसमें हमने इसमें सीक्वेंस है थ्री वन एंड टू जो कि गलत है, तो ए पोर्शन में एरर है। Next is beside me many other were present. अब यहाँ पे मैनी अदर प्लूरल के लिए यूज हो रहा है, तो यहाँ पे मैनी अदर्स यूज होगा, तो बी पार्ट में मिस्टेक है। The next one is a good friend of me has been in London for twenty years. अब यहाँ पे हमने ऑफ के बाद पोजेसिव PRONOUN का यूज करना है, तो मी की जगह पे क्या यूज होगा, माइन, क्योंकि जो वो फ्रेंड है वो मेरी पोजेशन को शो कर रहा है, तो यहाँ पे मी की जगह पे माइन वर्ड यूज होना चाहिए। The next is my friend is laborious and intelligent, isn't it. अब यहाँ पे my friend living, my friend is a living person, तो यहाँ पे इट वर्ड का यूज नहीं होगा, तो सी पार्ट में एरर है। The next is the Ganga is a river whose origin has always been a matter of speculation.
अब यहाँ पे गंगा के लिए हम हुज वर्ड का यूज नहीं कर सकते। The next one is may I know to who I am speaking. अब यहाँ पे who as an object use हो रहा है तो हम हुम को यूज करेंगे। The next is the master did not know who of the servants broke the broke the expensive dinner set. अब यहाँ पे एज एन ऑब्जेक्ट यूज हो रहा है तो हम क्या यूज करेंगे, whom. Next one is one should keep his promise if one wants respect from both friends and enemies. अब वन के लिए वन सेल्फ यूज होगा, ना कि his use होगा, तो बी पार्ट में एरर है। अगर आपने ये video कंप्लीट देख ली है तो आपको PRONOUN क्या होता है, उसकी types क्या होती हैं, उसकी types के लिए क्या-क्या rules यूज होंगे, कैसे वो rules यूज करने करके हम क्वेश्चंस इजीली सॉल्व कर सकते हैं, सभी चीज़ें आपको पता चल गई होंगी। इस video को देखने के बाद आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं ये rules की हेल्प से। So if you like this video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you in the next video.